तो आईए लेक की शुरुआत करते हैं E-commerce और बदलता बाजार अभी हाल ही में दशहरा और दिवाली के मौके पर बाजार में खरिदारी का एक नया माहौल देखा गया गोर तलब है कि इसमें एक तरफ जहां दुकान और शॉपिंग मौल में विशेश छूट की विवस्था थी तो दूसरी तरफ फ्लिपकार्ट वामेजन जैसे ओनलाइन शॉपिंग साइट्स पर बिग बिलियन डे और ग्रेट इंडिया सेल लगा हुआ था इसमें ग्राहकों ने अपनी सूझ बूझ और विफिंग कैशलिस माध्यमों द्वारा खूब खरिदा रिकी इसी क्रम में एक तरफ जहां चीन का बाजार अपने यहां 11 नवंबर को होने वाले सिंगल डे की तैयारी में जोर शोर से जुटा है वहीं दूसरी तरफ विश्व के कई ओनलाइन स्टोर भी निकट्टम क्रिस्मस के मौके पर अधिक से अधिक ग्राहकों तक अपनी पहुँच बनानी की कोशिश में जुटे हुए हैं ध्यान देने वाली बात है कि पिछले वर्ष इसी मौके पर 18 बिलियन डॉलर की बड़ी धनराशी के साथ चीनी कंपनी अलिबाबा सबसे बड़ा घरेलू ऑनलाइन स्टोर सावित हुई वास्तों में e-commerce व्यवसाय का एक ऐसा model है जिसमें कोई व्यक्ति या firm इंटरनेट जैसे electronic माध्यमों से व्यपार करता है इसमें मूल रूप से B2B यानि business to business, B2C यानि business to consumer, C2C यानि consumer to consumer और C2B यानि consumer to business के व्यवसाय करूप को देखा जा सकता है वैसे देखा जाये तो पिछले एक दशक में वैश्विक e-commerce सालाना 20 फीजदी की औसत दर्से विस्तार कर रहा है इस पर Goldman Cess जैसे बड़े बैंक 2016 से 20 के मद्ध ऑनलाइन खर्च में दोगुना से भी ज्यादा वृध्धी की अपेक्षा कर रहे हैं इसमें यूरो मॉनिटर जैसी शोध संस्था का संदर्भ लें तो भारत, फ्रांस और जर्मनी जैसे देशों से आगे निकल रहा है वहीं अमेरिका और चीन जैसे देशों से इसकी कड़ी प्रतिस्परधा भी हो रही है आप सवाल उठता है कि बाजार का बदलता यह स्वरूब ग्राहक, व्यापारी और सरकार सभी के लिए कितना लाभकारी है अधिक इस पश्टता से कहें तो ग्राहक जो समान ओनलाइन बुक करता है क्या वही समान उसे डिलिवर किया जाता है या नहीं ग्राहक की निजी जानकारी, अभिरुची और लेन देन वाले माध्यमों की सुरक्षा की उचित ववस्था है या नहीं इन ओनलाइन साइटों पर विक्रेता को पारदर्शी प्रतिसपर्धा का खुला मंच मिलता है या नहीं साथी सरकार द्वारा बनाये गए कर व्यवस्था वह उपभोगता अधिकार सनरक्षन कानून का ठीक से पालन हो रहा है या नहीं आईए बारी-बारी से इन विभिन पक्षों की परताल करते हैं सबसे पहले बाजार के केंदर में खड़े ग्राहक के पक्ष को देखें तो उसके लिए बाजार का यह नया स्वरूप कभी भी कहीं भी और उसकी मनचाही वस्तूओं वसेवाओं की खरिदारी के लिए सरल और सहज मंच प्रदान करता है वह नई फैशन के कपड़े, मुबाइल, गैजेट्स, दवाईयां, घरेलू सामान, रेल वह हवाई टिकट इत्यादी को भी विभिन उतपादों के मध्य तुलना कर उसकी खुबियों को पसंद करके उसके कॉन्फिग्रेशन को समझ कर खरिदारी कर सकता है और उनमें त्र व्यापारियों की बात करें तो उन्हें भी अपना उतपाद बेचने के लिए एक बहुत बड़ा बाजार सहजता से सुलब हो जाता है इसके लिए उन्हें बड़ी-बड़ी दुकाने खरीदने या किराये पर लेने की जरूरत नहीं होती उन्हें भारी भरकम बिजली बिल या बहुत सारे स्टाफ रखने की आवशक्ता नहीं होती मात्र इंटरनेट, कम्प्यूटर और एक दो कर्मचारियों के साथ कहीं भी एक छोटी सी जगह से व्यवसाय को शुरू करने की आवशक्ता होती है किन्तु यदि अमेरिका और चीन के अमेजन वो अली बाबा की बा पन सेवायवम विनिर्माण के क्षेत्र में भी फैले हुए हैं वास्तों में इस e-commerce के बाजार में आकार का बहुत बड़ा महत्व है जिसमें डेटा, तकनीकी विशलेशन और विशेशक्गिता वो नेटवर्क इसकी व्यापकता में सहायता करते हैं जहां तक सरकार का प्र कायत पर कारेवाही सरल हो गई है साथी आने वाले समय में इस व्यापक उभरते बाजार से व्रिहद मात्रा में कर संग्रहन की भी अपार संभावना है तभी तो अभी केंद्र सरकार ने आफसोर क्षेत्र में भी e-commerce को बढ़ावा देने की बात की है अभी जबकि मार्च मे सरकार ने e-commerce के खुदरा बाजार में 100 फीजदी FDI निवेश की इजाज़त दी तो इसके विरोध में खुदरा कारोबारियों के आलोचनात्मक स्वर भी सुनाई देने लगे इन सब संदर्भों पर व्यापक नीती बनाने के लिए केंद्र सरकार द्वारा e-commerce को लेकर अमि ताकि कारोबारियों के लिए व्यवसाय करना सहज हो वहीं रोजगार के भी व्रिहद आफसर स्रिजट हो सकें गोर तलब है कि अमेजन का जहां 14 ब्रिहद बाजारों में e-commerce साइट्स हैं वहीं अली बाबा का बाजार दक्षिन पूर्व एशिया से लेकर ब्राजील और रूस तक फैल रहा है साथ ही यह भी जानना जरूरी है कि अमेरिका में जहां वालमार्ट, अमेजन को चुनोती देने की कोशिश में है तो वहीं चीन में अली बाबा का सामना जेडी और टेंसेट के साथ भी है वैसे इस क्षेत्र में दुनिया की कई e-commerce कमपनियां जैसे Nespair, Tiger Global, Flipkart इत्यादी भी अपनी उपस्थिती दर्ज करा रहे हैं हाला कि एक दूसरा पक्षियह भी है कि भारत जैसे देशों में क्या e-commerce का बाजार परिपक्व है, क्या खरिदारी की मानसिक्ता निश्यल है या वे शेपिंग चार्ज जैसे मामूली लाव के लिए ज्यादा समान मंगवा कर उन में से बहुत सा समान वापस कर देते हैं गौर तलब है कि वस्तो स्थती बदल रही है, उपभोक्ता पहले से प्राप्त सुविधाओं से आगे बढ़कर व्यापक पसंद और पहले की तुलना में अच्छी गुडवत्ता के साथ साथ मूल्यों में अधिक पारदर्शिता चाहता है वह दुकानों की यात्रा करने, सामान उठाने, वह कतारों में खड़े रहने के बजाए, घर बैठे ही चीजों को पाना चाहता है और इसके लिए कंपनियां भी इस मनुवृत्ती को अवसर मान कर बहतर उतपादन सुविधा की प्रतिसपरधा में जुट गई है अब यदि इन ओनलाइन खरीदारी में खरीदे गए वस्तूओं की बात करें, तो डिलिवरी के सायत, समान की गुडवत्ता, टुटी युक्त उतपाद होने पर उसका रिप्लेस्मेंट या कैश्बेक की विवस्ता और ग्राहकों की प्रति कस्टमर केर की असमविधन शीलता इस उभरते बाजार के समक्ष कुछ बड़ी चुनोतियां हैं ऐसी भिगटनाय सामने आई हैं कि जिस तरह ऑनलाइन ओर्डर की पैकेजिंग, शिपिंग वर डिलिवरी को ट्रेक किया जाना आसान है उसी तरह ऑनलाइन लेन देन कर रहे ग्राहकों के कारे या खाते संबंधी समविधन शील जानकारी को साइबर अपराधियों द्वरा ट्रेक कर दुरुपियोग किया जाता है आता इन चुनोतियों पर गंभीरता से विचार करने की जरूरत है इस संदर में IT Act 2000 महत्वपूर्ण शक्तियां प्रदान करता है तथा IT संशोधन अधिनियम 2008 की धारा 72A समविधन शील व्यक्तिगत जानकारी और डेटा के दुरुपियोग को दंडनिया अपराध की श्रणी में रखता है यहां काभिले गौर है कि आर्थिक लेन दिन में साइबर पक्ष को और सशक्त करते हुए किंद्र सरकार ने राष्ट्रिय साइबर सुरक्षानिती 2013 जारी किया है साथ ही इस संदर में हुए अन्यप्रयास इस तरह है NCIIPC यानि National Critical Information Infrastructure Protection Center, CERTIN यानि Computer Emergency Response Team India, ISEA यानि Information Security Education and Awareness, I4C यानि Indian Cyber Crime Coordination Center तथा RBI द्वारा जारी अनाधिकरत Electronic Banking लेन देन में ग्राहकों का उत्तरदाइत्व सिमित करने वाला परिपत्र इसके साथ ही यह भी जरूरी है कि Hacking, Phishing और Ransomware Cyber हमलो आधि से बचने के लिए सुरक्षित विंडो, Verified by Visa, Two-Layer Secure Lending की प्रडाली का प्रयोग किया जाए अपने OTP और CVV को किसी भी स्थिती में अपरचित से शेयर ना करें वही यह भी जरूरी है कि Delivery लेते समय ग्राहक उसी वक्त सामान को खोल कर जाँच कर लें और इस पूरी प्रक्रिया का साक्ष स्वरूप वीडियो बना लें इसकी स्विक्रिती अब E-Commerce कंपनियां भी दे रही हैं वैसे एक पक्षया भी है कि क्या इस तरह के उभरते बाजार के नए स्वरूप से आस-पास के छोटे दुकांदार, रेहडी पटरी वाले, बुध बाजार, शुक्र बाजार से जुड़े लोगों के रोजगार के साथ कोई अंतर विरोध तो नहीं है क्योंकि खुदरा बाजार अर्थविवस्था वा बाजार को कई तरह से प्रभावित करता है बहुत से देशों में यह केला सबसे बड़ा रोजगार देने वाला क्षत्र है अमेरिका में ही नौ में से एक रोजगार इस क्षत्र द्वारा प्रदान किये जाता है तभी तो हाली में जब बिग बिलियंडे व ग्रेट इंडिया सेल में महंगे से महंगे ब्रेंडेड मोबाइल पर 30-40 फीजदी की भारी छूट देखने को मिली तो सीधी प्रतिसपरधा छोटे दुकांदारों से दिखने लगी इसमें चिंता का विश्य यह भी है कि इस तरह से पारंपरिक खुदरा दुकांदारों के रोजगार घटेंगे ही और वे व्यवसाय के दूसरे ख्षत्र में जाने को बाद्धे हो जाएंगे यहां यह बात भी सही है कि नए रोजगार के आउसर भी खुलेंगे लिकन यह आउसर पारंपरिक व्यवसाय से बेरोजगार हुए लोगों के लिए कितना अनुकूल होगा यह कहना मुश्किल है क्योंकि यह बाजार नवीन इलेक्ट्रोनिक उपकरण के नवाचारी पक्ष पर भी आधारित है फिर यदि खरिदारी के लिए प्रयोग होने वाले नो कोश्ट EMI के प्रचलन की बात करें तो इससे बैंकों के उपर आर्थिक नुकसान के साथ साथ अधिक काम का दबाव भी बढ़ने लगा है यदि थोड़े बड़े व्यापारियों के बात करें तो कई ऐसी घटनाएं भी सामने आई हैं जिसमें ओनलाइन इस्टोर पर अपने उत्पाद बेचने के लिए कई उत्पादकों को अपने उत्पाद पर विशेश छूट देने के लिए बात ही किया जाता है जबकि यहां यह देखना दिल्चस्प है कि अमेजन और अलिबाबा जैसी नवचारी कमपनिया खुद्रा विक्रेता की श्रेणी में नहीं आती अमेजन जहां कारगो विमान को लीज पर भी देती है अलिबाबा का कारोबार तो अमेजन से भी बड़ा है यह खरिदारी, मनुरंजन, क्लाउड कम्प्यूटिंग के साथ साथ भुगतान और सोशल मेडिया से भी जुड़ा हुआ है वैसे किसी भी आदर्ष लोकतांत्रिक समाज में अधिकारों की रक्षा वो आवसर की समानता उपलब्ध कराने के लिए नई बदलती विवस्था के अनुरूप खुद को बदलना जरूरी है भारत जैसे देश के लिए तो यह और भी आवश्चक है कि 21 सदी जो एशिया के सदी होने वाली है इसमें चीन जैसी तेजी से उभरती अर्थ ववस्था से प्रतिस परधा के लिए इस परिवर्तन को अपने विकास का वाहक बनाए क्योंकि 21 सदी में पेट्रोलियम और परमाणू उर्जा के बाद उपभोगता से जुड़े ब्रहत डाटा भंडार ही वास्तों में सबसे मूलेवान संसाधन बनने वाले हैं जिसके संग्रहन, प्रोसेसिंग, वह उसका उप्योग, विनिर्माता, विक्रेता और उपभोगत के लिए ओनलाइन वा ओफलाइन बाजार की तस्वीर को व्यापक रूप से बदलने में सक्षम है, इस परिप्रेक्ष में यह सही समय है कि डिजिटल इंडिया, स्मार्ट सिटी वा स्मार्ट विलेज की अवधारना को मजबूत करते हुए आवसन रचना को मजबूत किया ज दूर दराज के गाउंँ तक हो सके, जिसका अनुसरन करते हुए यह भरता बाजार अपना वैश्विक स्वरूप धारन कर समाज के हर वर्क के लिए सुवसर का माध्यम